नमस्कार दर्शकों, एक मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह खूबसूरती के मामले में बहुत आगे है। जी हाँ, प्रकृति का एकमात्र तोहफा है और इसे हमें हमेशा संजो कर रखना है, आगे बढ़ाना है। और इसी खूबसूरती को देखते हुए लोग हर क्षेत्र से यहाँ घूमने के लिए आते हैं। पर ऐसा हम क्या करें जिससे हम इस खूबसूरत तोहफे को संजो कर रख सके, रोजगार के अवसर प्रदान कर सके और पर्यटन क्षेत्र में आगे बढ़ सके। इन तमाम बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित है मिस्टर Rajiv Mehra जी, जो कि Indian Association of Tour Operators के प्रेसिडेंट हैं, साथ ही Federation of Association in Indian Tourism and Hospitality के सेक्रेटरी भी हैं। तो राजीव जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
राजीव जी, जिस तरह से आप प्रेसिडेंट है आईएटीओ का, तो इसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
Indian Association of Tour Operators एक ऐसी संस्थान है जो 1982 में बनी थी और हमारे पास कोई 1700 मेंबर्स हैं, जिसमें से 400 मेंबर्स ऐसे हैं जो कि भारत सरकार मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म से रिकग्नाइज्ड हैं।
जी। जी।
हमारे जितने मेंबर हैं बेसिकली इनबाउंड टूरिज़्म करते हैं और 90 percent of the inbound tourism into India
जी।
इनके द्वारा आते हैं लोग ऑर्गेनाइज सेक्टर में और 95 परसेंट फॉरेन एक्सचेंज भी हमारे मेंबर्स के थ्रू आता है।
बिल्कुल।
हमारा बेसिक काम होता है फैसिलिटेशन और एक ब्रिज के काम पे गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो या यूटी गवर्नमेंट्स हों, उनके साथ कोऑर्डिनेशन करके चीज़ें इम्प्रूव करवाना, उनसे वार्तालाप करके बेहतर करना, ताकि स्पेशली जो फॉरेन टूरिस्ट आते हैं उनको किसी तरह की असुविधा ना हो, जो कि हम अभी तक बाहर जाते हैं सेम काइंड की सर्विस हमारे को यहाँ मिले, क्योंकि हमारे पास किसी चीज़ की कमी तो है नहीं यहाँ पर, चाहे हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, चाहे बीचेस हैं, चाहे माउंटेन्स हैं, किसी बात की कोई कमी नहीं।
जी। बिल्कुल।
और जैसे आपने कहा हर एक चीज़ बहुत खूबसूरत है यहाँ पे, तो इसलिए ये एक बहुत ज़रूरी है कि हम टाइम टू टाइम गवर्नमेंट और बाकी स्टेक होल्डर के साथ बातचीत करते रहें इसके बारे में।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। Indian Association of Tour Operators की अगर हम बात कर रहे हैं तो द्वीपों में अगर इनकी गतिविधियों के बारे में अगर हम जानना चाहें तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
Indian Association of Tour Operators के हमारे कोई I think 20 members के करीब दिल यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर में हैं।
जी।
आ, जो कि यहाँ की जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके बारे में बात करने के लिए।
जी।
कई प्रॉब्लम्स छोटी वगैरह बड़ी हों छोटी हों, जीएसटी की हों, एयरपोर्ट पीछे बंद था उसकी हों, तो हम ये सारी इनके इश्यूज़ जो हैं इन आइलैंड्स के, वो हम सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं वो हैं, जो उपराज्यपाल साहब के आ, के उसके अंदर हैं, दायरे में आते हैं, वो उनसे कांटेक्ट करके कोशिश करते हैं कि वो निकल जाएं, ठीक हो जाएं, ताकि जो काम करने वाले हैं उनको परेशानी नहीं हो, और वो अगर उनको परेशानी नहीं होगी तो जो बाहर से आ रहे हैं उनको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी किसी बात की भी।
जी जी। भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है? पूरे अगर हम समग्र अर्थव्यवस्था की बात करें तो इसमें कितना इम्पोर्टेंस रोल अदा करता है?
हमारी कई स्टेट्स ऐसी हैं जो पूरी टूरिज़्म पर डिपेंड करती हैं या यूनिट, आप अंडमान निकोबार ले लीजिए, आप यहाँ पर भी एक अस, असली गति, गतिविधि जो है और एम्प्लॉयमेंट है वो टूरिज़्म से है।
जी। जी।
सिमिलरली कश्मीर है, लद्दाख है, ये सब के सब जो हैं ये टूरिज़्म पे ही हैं। तो हमारा ये फोकस रहता है कि जितनी भी चीज़ें यहाँ पर हो जाएं जिससे सुविधा प्राप्त हो लोगों को, उससे उतना ही अच्छा होगा अर्थव्यवस्था के लिए भी, क्योंकि एक स्टैटिस्टिक्स कहती है कि अगर एक फॉरेन टूरिस्ट आता है वो नौ नाइन जॉब्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्रिएट करता है।
जी। जी।
तो वो किसी स्थान पे हो सकता है, चाहे वो टैक्सी ड्राइवर हो, चाहे पानी की बोतल बेचने वाला हो, मिनरल वाटर, कुछ भी हो, गाइड हो।
जी जी।
आपके यहाँ पर जो डाइविंग और वाटर स्पोर्ट्स का बहुत कुछ है करने के लिए, तो सबके सबके लिए रोज़गार पैदा करना बहुत आसान हो जाता है हमारे यहाँ पे।
जी। बिल्कुल। अ, वैसे हमारा जो प्यारा सा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ये बहुत ही अपने आप में ही अनोखा है। अगर इसको हम लेकर बहुत आगे तक जाए पर्यटन क्षेत्र में, तो आगे भविष्य में क्या योजनाएं हैं, क्या संभावनाएं आप देखते हैं?
देखिए, इस टाइम पे जो टूरिस्ट आ रहे हैं, चाहे वो डोमेस्टिक हैं चाहे वो इंटरनेशनल हैं, वो मोस्टली स्वराज द्वीप और शहीद द्वीप और पोर्ट ब्लेयर, यहाँ पर ऐसा ट्रायंगल बन रहा है।
जी। जी।
द्वीप्स के और पोर्ट ब्लेयर कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वर्ल्ड क्लास फेरीज चल रही हैं यहाँ पर, वर्ल्ड क्लास, तो वो बहुत अच्छी बात है।
जी।
वर्ल्ड क्लास एयरपोर्ट आ गया है यहाँ पे और वर्ल्ड क्लास फेरी चल पड़ी हैं यहाँ पर, चल रही हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ आइलैंड्स में कमी है, वो रोड है या ट्रांसपोर्टेशन की है, नई कारें चाहिए वहाँ पर, हाई एंड कार्स चाहिए, जैसे अब स्वराज द्वीप में ताज खुल गया है तो उसकी जो क्लाइंट आ रहा है उसको तो गाड़ी भी अच्छी चाहिए ना, उसको उस, उसी लेवल की कार चाहिए।
जी। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये चीज़ें सब हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। और बाकी लॉन्ग आइलैंड की तरफ भी जो खुलना चाहिए, रोड ठीक तरह डेवलप हो जानी चाहिए वो, तो और ज़्यादा पोटेंशियल है क्योंकि नए एयरपोर्ट खुलने से फ़्लाइट्स भी बढ़ेंगी और भी आएंगी।
जी। अंडमान द्वीप समूह में पर्यटन स्थल अगर हम घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय तौर पर देखते हैं तो ये शीर्ष कितना आगे ये स्थलों पर बढ़ सकता है?
प्री कोविड के 50 परसेंट पे अभी अंडमान निकोबार है।
जी। हम्म। जी।
सपोज पाँच लाख टूरिस्ट आया था, अभी ढाई पहुँचे हैं। नया एयरपोर्ट बनने से, कनेक्टिविटी और होने से, और सरकार परमिशन दे होटल्स को और बनने के लिए, रिजॉर्ट्स को, जिसके लिए लोग तैयार बैठे हुए हैं, अगर ये बनने को दे दें तो।
जी।
और वैसे भी मैं ये समझता हूँ कि 31 मार्च 2024 तक हमारे पास जो लेवल था प्री कोविड का, वहाँ तक हम पहुँच जाएंगे 100 परसेंट, क्योंकि डिमांड है इसकी, लोग पूछ रहे हैं, इंक्वायरीज़ हैं, तो ये सब बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा काम।
जी जी।
तो अगर हम इस सिचुएशन पे पहुंच जाएं और उसके बाद हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर और पूरा कर लें, फटाफट जल्दी आगे बढ़ेंगे हम और एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी इसका इस यूटी में।
बिल्कुल। बिल्कुल। अ, मैं राजीव जी अब आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह से हम आगे बढ़ेंगे तो हम बहुत आगे तक जा सकते हैं पर्यटन क्षेत्र में, तो आप क्या मानते हैं कि किस तरह से इस पर सरकार और प्रशासन को किन-किन मुद्दों पर ध्यान देने की आवश्यकता है जिससे कि हम देश दुनिया में भी और टॉप पर रह सकें?
देखिए, सरकार प्रशासन का काम है प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर देना।
जी। हम्म हम्म।
कनेक्टिविटी है, इम्प्रूव भी हो सकती है अगर डिमांड आ जाएगी तो, बट कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
At least between Swaraj Dweep and Shaheed Dweep के बीच में पोर्ट ब्लेयर के साथ वो प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
बट बाकी जगहों पे भी डेवलप करनी चाहिए ताकि काम डाइवर्ट हो और बट जाए, ताकि मिडिल और नॉर्दर्न अंडमान में भी पर्यटक जाने शुरू हों। वो तभी जाएंगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर सब ठीक हो जाएगा वहाँ पर। तो तो वो एक बार ये हो जाता है और उधर चले जाएंगे तो एम्प्लॉयमेंट उस तरह भी बन बहुत बढ़ जाएगी उधर एम्प्लॉयमेंट भी।
बिल्कुल। जी।
और उसके अलावा कुछ चाहिए नहीं किसी को, क्या चाहिए किसी प्रशासन के लिए अगर उसके नागरिकों के पास एम्प्लॉयमेंट है आ, तो किसी बात की दिक्कत नहीं है किसी को भी।
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
फाइनेंशियली भी सब ठीक हो जाएंगे और रोज़गार भी चलेंगे और कोई परेशानी नहीं है।
इन दी लॉन्ग रन जैसे टूरिज़्म मैनेजमेंट या होटल मैनेजमेंट कॉलेजेस हैं, वो एक आधा अभी नहीं और दो तीन साल में खुलना चाहिए यहाँ पर भी with the help of the local government कि वो भी खुल जाए ताकि जो बच्चे नए आ रहे हैं वो भी पढ़ें यहाँ पर और उनको काम काज के लिए मेन लैंड नहीं जाना पड़े, यहीं रोज़गार मिले उनको।
जी। यहीं पे हो रोज़गार, बिल्कुल।
तो मेरे हिसाब से उससे बढ़िया बात नहीं हो सकती, क्योंकि माता पिता जो भी हैं वो चाहेंगे कि भाई मेरे बच्चों को यहीं एम्प्लॉयमेंट अच्छी मिल जाए इंस्टेड कि वो मेन लैंड जाए।
जी।
तो सबकी ये तमन्ना होती है और बहुत पोटेंशियल है यहाँ पर टूरिज़्म इंक्रीज़ करने का।
बिल्कुल। यहाँ के जो आम जो एजेंट्स हैं, इनको हर तरफ से सेवा प्रदान कर सके, मदद मिल सके, तो ऐसे में Indian association of tour operators अपनी तरफ से क्या कर रहा है?
साल में एक दो बार कोई स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम कर लेते हैं। अंडमान्स को इंटरनेशनल सेक्टर में लाना है तो एडमिनिस्ट्रेशन को जो बाहर रोड शोज़ होते हैं, इवेंट्स होते हैं, जैसे वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट है लंदन में, इन I T B Berlin है जर्मनी में, या अरबिक ट्रैवल मार्ट है दुबई में, इनमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और हमारे जितने भी यहाँ पर मेंबर्स हैं उनको साथ ले जाना चाहिए।
हम्म हम्म। जी। जी।
बाकी मैंने इनको बाकी को जानकारी दी है कि जो ministry of tourism government of India के साथ रिकग्नाइज्ड है वो अभी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस पर सब्सिडी भी देती है आपको।
जी।
तो आप पार्टिसिपेट करें ताकि बाहर जाएंगे तो आप बहुत अच्छी तरह जो फॉरेन टूर ऑपरेटर्स हैं उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं आप यहाँ के बारे में, यहाँ पर क्या है क्या नहीं है।
बिल्कुल।
हम लोग भी कर सकते हैं, मगर जो लोकल बंदा कर सकता है वो दूसरा नहीं कर सकता, क्योंकि इसको I think अगर हम चाहें with the will of the administration इसको हम फुकेट वगैरह सबको पीछे छोड़ सकते हैं यहाँ पे।
नहीं कर सकता। बिल्कुल।
इतना यहाँ पर वो कैपेसिटी भी है और ओवर कैपेसिटी होने का भी चांस नहीं है। अगर हम ठीक तरह डेवलप करें इसको तो कोई अभी इतना डर नहीं है कि ओवर कैपेसिटी हो जाएगी। प्रॉपरली प्लान करके एक्सपैंड करें इसको।
बिल्कुल। वैसे तो आपने बताया है, लेकिन फिर भी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म का जो अप्रूवल है, ये बहुत ही अहम होता है हर एक एजेंट्स के लिए यहाँ पे, उस पर आप कितना ध्यान दे रहे हैं, एजुकेशन पे आप कितना ध्यान दे रहे हैं, स्किल डेवलपमेंट आप पर कितना ध्यान दे रहे हैं?
देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म का recognition Indian association of tour operators के प्रयास से बहुत सिंप्लीफाई हो गया आज के दिन में।
जी।
हाँ, सब कुछ ऑनलाइन है अब और अंडमान्स के लिए तो हमने स्पेशल प्रोविज़न करवाई हुई है।
हम्म हम्म। जी।
पचास हज़ार रुपये का मेरे ख्याल पेड अप कैपिटल है, ऐसे कुछ है। और घर से भी आप काम कर सकते हैं यहाँ पर, मिनिस्ट्री रिकग्निशन देगी आपको।
जी।
तो हम हमारे एग्जीक्यूटिव कमेटी में हमारे एक मेंबर हैं जो इन सबको फैसिलिटेट करते हैं। आपने उनको एक कॉल करनी है कि भाई क्या है, वो सब समझा देंगे सारा प्रोसीजर आपको, और जब तक आपको अप्रूवल नहीं आएगी वो आपके साथ लगे रहेंगे वो।
जी।
यहाँ तक कि हम फैसिलिटी करते हैं। स्किल डेवलपमेंट के लिए भी हम मतलब साल में एक आधा, क्योंकि इतना बड़ा देश है, एक वगैरह आज कर लेते हैं यहाँ पर भी, ताकि लोग समझें क्या होना है। रिस्पॉन्सिबल टूरिज़्म है, उसके लिए ट्रेनिंग देते हैं लोगों को।
जी।
टाइम टू टाइम वीसी के थ्रू भी ये इंफॉर्मेशन हम लोगों को भिजवा रहे हैं सारे मेंबर्स को कि भाई इसको फॉलो करिए आप।
हम्म हम्म। राजीव जी, हॉस्पिटैलिटी की क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इस पर कितना सही कदम उठाकर हम आगे बढ़ सकते हैं?
देखिए, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में बेसिक्स जो हैं वो करने वाले हैं।
जी।
अभी आप मानेंगे नहीं, कोविड के बाद बच्चों ने टूरिज़्म और होटल्स में ज्वाइन करने से मना कर दिया था कि हम नहीं जाएंगे, क्योंकि सब बंद हो गया काम, बे सब बेरोज़गार हो गए और सबसे एंड में हमारी इंडस्ट्री उठती है।
अच्छा, ओके। जी।
बट हमारी लोगों के प्रयास से आ, हमने कई सेशंस करे, आ, जितने भी आई टी एम्स हैं या उनके तरफ मिलके मिलके बच्चों को प्रयास करके परसुएड कर लिया है कि I think ये पहला सीज़न आने आया है, ताकि I think seventy to eighty percent seats वापस आ गई हैं, क्योंकि एक बार कोविड हो गया, रोज़ तो होना नहीं है ये।
जी।
और ये ऐसी इंडस्ट्री है, होटल्स इतने एक्सपेंशन हो रही है इस टाइम कि ट्रेंड स्टाफ चाहिए चाहिए आपको टूरिज़्म के लिए, ड्राइवर्स के लिए ट्रेंड चाहिए चाहिए आपको।
जी।
तो इस सब के लिए अब ये काम चल रहा है। और I think next जब सेशन शुरू होगा दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, उसमें सीट्स वैसे ही फुल रहेंगी और वैसे ही मारा मारी रहेगी बच्चों के आने की, जो अब शुरू हो चुकी है।
जी जी। राष्ट्रीय स्तर की अगर हम बात करें तो वहाँ पे पर्यटन की क्या स्थिति है?
देखिए, राष्ट्रीय स्तर पे डोमेस्टिक तो बहुत बढ़िया कर रहा है इस टाइम।
जी।
इंटरनेशनल 40 से 45 परसेंट तक पहुंच चुका है और वो भी इस साल के फाइनेंशियल ईयर के एंड तक 100 परसेंट पार कर जाएंगे, ऐसी इंक्वायरीज हैं अभी भी।
जी। हम्म हम्म।
एक हमारे को प्रॉब्लम ये आ रही थी कि इंटरनेशनल एयर फेयर्स बहुत ज़्यादा हुए हुए थे बाहर से, डोमेस्टिक भी हुए हुए हैं, तो बट वो थोड़े से अब कंट्रोल में आ रहे हैं।
जी। हाँ जी। अच्छा।
इंटरनेशनल भी कंट्रोल में आ रहे हैं और डोमेस्टिक भी कंट्रोल में आ रहे हैं अब।
जी जी। तो इससे बहुत हद तक इफ़ेक्ट होगा।
हाँ बिल्कुल, ये थोड़ा क्योंकि मेन किसी ने सोचना है कि पोर्ट ब्लेयर जाना है मैंने घूमने के लिए, अगर उसको लगेगा कि बैंकॉक या फुकेट सस्ता है, वो यहाँ नहीं आएगा वो।
आगे बढ़ेंगे बिल्कुल। जी। जी। हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो ये हमें एयरफेयर भी उस तरह से रखने हैं ताकि अफोर्डेबल रहे और लोग आएँ। तो वो कार्यक्रम चालू हो चुका है अब, फेयर्स ठीक हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, और मुझे उम्मीद है और फ़्लाइट्स आने के बाद और जगहों से फ़्लाइट चालू होने से आ, ये चीज़ भी दूर हो जाएगी एंड नॉर्मल फेयर्स पे आ जाएंगे हम।
जी। जी। जी, जी।
उसके आने के बाद हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहाँ पे।
जी, जी, बिल्कुल। अ, भारत सरकार से किस तरह से हमें सेवा मिल रहा है जिससे हम इस क्षेत्र में और आगे बढ़ सकें?
आहिस्ता आहिस्ता भारत सरकार जो बाहर ट्रेड फेयर्स हो रहे हैं उनमें पार्ट लेना शुरू कर दिया, वो एक बहुत अच्छी बात है।
जी।
और मुझे काफ़ी उम्मीद है कि ओवरसीज़ प्रमोशन, मार्केटिंग और जो बाहर से टूर ऑपरेटर्स को हिंदुस्तान लाना, ब्लॉगर्स को इनको लेके आना, वो जल्द शुरू हो जाएगा, ताकि एक जो जो गैप आया हुआ है इसके अंदर हमारे को बहुत ज़रूरी है भारत सरकार की एफर्ट, लोकल इंडिविजुअल्स बल्कि स्टेट गवर्नमेंट्स, यूटी गवर्नमेंट्स इसमें बड़ा योगदान दे रही हैं, अपने लेवल पे ओवरसीज़ प्रमोशन कर रही हैं।
जी। जी। अ, राजीव जी, नए टर्मिनल भवन बनने के बाद जो विमानों की संख्या है वो अधिक होने की संभावना है, तो ऐसे में ये पर्यटन क्षेत्र में कितना लाभकारी सिद्ध होगा?
देखिए, नया एयरपोर्ट बनने से कैपेसिटी बढ़ गई।
जी।
अब यहाँ पर जो टाइमिंग्स हैं, जब तक थोड़ा टाइमिंग्स और एक्सटेंड नहीं होंगे लैंडिंग के, एक बार वो हो जाते हैं तो मुझे काफ़ी उम्मीद है कि इससे और ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे और टूरिस्ट के आने से अर्थव्यवस्था में बहुत इम्प्रूवमेंट हो जाएगी।
हम्म, हम्म। जी। जी।
और वैसे मैंने कहा कि होटल्स चाहिए हमें, द्वीपों में हमें रिजॉर्ट चाहिए, पोर्ट ब्लेयर जैसी जगह चक्कर में और होटल्स चाहिए।
बिल्कुल।
तो जैसे ही ये हो जाएंगे तो ये बहुत बढ़िया हो जाएगा सबके लिए।
जी, जी। बिल्कुल। आपने हमारे द्वीपों के माननीय उपराज्यपाल से भी मुलाकात की, तो हम जानना चाहेंगे कि आप किन मुद्दों पर उनसे आपने बात की है?
माननीय उपराज्यपाल साहब से काफ़ी लंबी डिस्कशंस हुई हैं, कई चीज़ों पे हुई हैं।
जी।
तो सबसे बड़े इम्पोर्टेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर, वो होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
और मैंने दोनों द्वीप द्वीप के बारे में उनको जानकारी दी कि कहाँ पर सरकार के एफर्ट से और ऐसा कई काम हैं जैसे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है शहीद द्वीप पे, हैवलॉक पे रोड्स बहुत बढ़िया हुए हुए हैं वहाँ पे।
जी।
तो सिमिलरली ये यहाँ पर ये ज़रूरी है कुछ हद तक price fixing, I will not say MRP हो जाए कुछ हो जाए, बट वो रेगुलेट हो जाए ज़रा।
ji. जी।
तो एक बार वो रेगुलेट हो जाएगी तो बहुत फ़र्क पड़ जाएगा टूरिस्ट को।
जी, जी।
जो टूरिस्ट आ रहा है वो भी कंपेयर करेगा, मैं गोवा में इस चीज़ के डाइविंग के पाँच हज़ार दे रहा था, यहाँ भी मुझे चार हज़ार लग रहे हैं, आठ नहीं ले रहा मेरे से कोई, तो वो भी ज़्यादा यहाँ पर डाइवर्ट होगा आने के लिए।
हम्म हम्म। जी।
तो इन मुद्दों पर डिस्कशन हुई है। व्हीकल्स के बारे में मैंने बात करी थी, तो वहाँ पर भी व्हीकल्स की होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
तो हर चीज़ पे काफ़ी प्रोएक्टिव थे ऑनरेबल एलजी साहब। मुझे उनकी बातों से ये लग रहा है कि जो मेरी उनसे बात हुई है, he will not take more than a month to implement all those.
हम्म हम्म। जी। okay.
तो ये हो जाएगा तो सबके लिए अच्छा है, tour operators, hoteliers, guides, diving वाले और यूथ को एम्प्लॉयमेंट।
जी।
अब मैं दोनों जगह होके आया हूँ अभी, लोकल यूथ काम कर रहे हैं वहाँ पर होटल्स में, रिजॉर्ट्स में, इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है।
जी, जी। हम्म हम्म।
और
बिल्कुल, बिल्कुल। अ, राजीव जी, आपने देश में बहुत सारे ऐसे पर्यटन क्षेत्र देखे होंगे, लेकिन उन सभी क्षेत्रों में से हमारा जो द्वीप समूह का जो पर्यटन स्थल है वो किस तरह से अलग है, भिन्न है?
देखिए, बहुत जगह देख ली, अब मैं अंडमान में बैठ के जे एंड के की तो नहीं बोल सकता हूँ, मगर वहाँ का जो एक खूबसूरती है वैसी खूबसूरती आपको यहाँ मिलेगी आके, अंडमान में आके।
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
और हमने खूबसूरती को प्रिजर्व भी करना है, we have to preserve that.
जी, जी।
और साइमल्टेनियसली रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म के माध्यम से द्वीप सारे साफ रखने हैं, समुंदर सारा साफ रखना है।
बिल्कुल।
और इस ब्यूटी को जब तक एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे, चाहे यूटी हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हम बाहर प्रोजेक्ट नहीं करेंगे फॉरेनर्स के लिए, हमें वो मिलेगा नहीं।
जी, जी।
आज हमारे पास ई वीज़ा फैसिलिटी है पोर्ट ब्लेयर में, क्यों नहीं इंटरनेशनल फ्लाइट्स है, क्यों नहीं चार्टर फ्लाइट आए हैं? एलजी साहब से हमारी चार्टर फ्लाइट्स पे काफ़ी बात डिस्कशन हुई है, जो मैं भी अब दिल्ली जाके बात करूँगा।
हम्म हम्म।
क्रूज़ लाइनर्स, मैं कि क्रूज़ लाइनर्स इस टाइम इंडिया इतने डॉक कर रहे हैं, और अगर आप पूरी फैसिलिटी दें यहाँ पर, स्पेशली ई वीज़ा स्पोर्ट सी पोर्ट पे, जो अभी नहीं है यहाँ पर, तो वो कह रहे थे मैं फटाफट करवाऊँगा इसको, फैसिलिटी चालू करवाऊँगा इसकी।
जी। जी।
तो अगर क्रूज़ लाइनर भी आ गए यहाँ पे और डॉक इन कर जाएं दो दिन के लिए भी, आप देखिए अर्थव्यवस्था का आपका कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा, बहुत इम्प्रूवमेंट हो जाएगी।
जी। बिल्कुल।
और स्मॉल लिटिल थिंग्स, मैं I am very impressed कि दो लीटर के कम पानी की बोतल नहीं ले जा सकते आप, कहीं आपको प्लास्टिक की बोतल वगैरह गिरी नहीं मिलेगी आपको पोर्ट ब्लेयर के अंदर या हैवलॉक में या कहीं पर भी, नो वेयर।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। जी।
सो ये चीज़ें बड़ी अच्छी कर रही है एडमिनिस्ट्रेशन।
और इनको they have to keep it up, इसको छोड़ना नहीं है बिल्कुल, इसको और इम्प्रूव करना है और तभी बात बन सकती है इसके आगे।
बिल्कुल। अ, राजीव जी, आज़ादी की लड़ाई में हमारे द्वीप समूह का जो अ, रोल है वो बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत महत्व है और बहुत ही ख़ास विशेष हम कह सकते हैं। जितनी भी हम बात कहें वो कम है। तो ऐसे में पैट्रियोटिक टूरिज़्म को अगर हम देखें, ध्यान में रखें, तो उस पर हम कितना विकास कर सकते हैं, आगे जा सकते हैं?
देखिए, आज के दिन में चाहे डोमेस्टिक हो चाहे इंटरनेशनल टूरिस्ट, जिसको भी हम लेके आते हैं, तो पहले दिन का हमारा फोकस ये होता है कि बिफोर बीच में जाने से पहले उनको हिस्ट्री बताएं यहाँ की।
जी। जी। बिल्कुल।
उसके लिए सेलुलर जेल जो है इतनी बढ़िया डेवलप हो चुकी है, वेरी इम्प्रेसिव, हर चीज़ इतनी इम्प्रेसिव थी वहाँ पर, चलने से सुविधा के लिए किसी बात की परेशानी नहीं थी।
हम्म हम्म। जी जी।
उसके बाद जो शाम को साउंड लाइट शो हो रहा है, बहुत ही इम्प्रेसिव।
हम्म हम्म।
एक जो टूरिस्ट आता है उसको पूरी हिस्ट्री पता लग जाती है यहाँ की, और एक बार उसको ये पता लग गया कि हिस्ट्री क्या है, फिर उसके बाद वो एंजॉय करे, बीच में जाए, घूमे फिरे, जो मर्जी करे।
जी जी। जी।
बट शुरुआत में पहला काम ये होना चाहिए हमारा, चाहे किसी के डोमेस्टिक में अपने फ्रेंड्स भी आ रहे हों, पहले वो देख के पहले उसको इस इन द्वीपों की इम्पोर्टेंस बतानी बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ये क्यों है, किस लिए है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
चाहे तीन विंग ही प्रिजर्व्ड हैं जेल के, मगर they have been properly preserved, बिल्कुल प्रॉपरली प्रिजर्व्ड है।
जी। बिल्कुल।
तो ये एक बड़ा सराहनीय काम हुआ हुआ है यहाँ पर कि ये बड़े अच्छी तरह प्रिजर्व्ड है, डिसिप्लिन के साथ प्रिजर्व्ड है।
हम्म हम्म।
तो यही मैं एलजी साहब को भी कहा, डिसिप्लिन इस बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता यहाँ पर।
पर्यटन के मानचित्र के हिसाब से अगर हम देखें तो ये कितना आगे तक जा सकता है, कौन से स्थान पर है?
देखिए, स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज में और टॉप तो नहीं, बट पहले पाँच में आने की क्षमता है इसकी।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात कही है आपने।
पाँच, पहले पाँच में आने की क्षमता है, टॉप तो नहीं कहूँगा क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर, स्पेस कंस्ट्रेंट ये सब है यहाँ पे।
बिल्कुल जी। जी। जी जी। हम्म हम्म। जी।
बट अगर हम डेवलपमेंट पूरी ठीक कर दें इसकी, आइलैंड्स की, कनेक्टिविटी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
मैं जैसे बोला वर्ल्ड क्लास फेरीज चल रही हैं, वहाँ पर वर्ल्ड क्लास मेरे को गाड़ी मिले,
जी। बिल्कुल।
होटल रिजॉर्ट्स मिले हर जगह पे। वाटर स्पोर्ट्स के लिए जितनी डाइविंग और ये चीज़ें हो रही हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के जो मैंने देखे हैं यहाँ पर, people people are following those top class world standards, वो बहुत ज़रूरी है।
जी जी। जी।
और क्या चाहिए हमारे को, कुछ नहीं चाहिए। पर्यटक पर्यटक आ जाएंगे, हम यहाँ पे क्योंकि स्प्रेड आउट आइलैंड्स हैं, पोर्ट ब्लेयर है, इतना रश इकट्ठा होने वाला नहीं है, अभी नियर फ्यूचर में होने वाला नहीं है।
जी। हम्म, हम्म।
अभी जगह है हमारे पास, अच्छी तरह एक्सपेंशन करें उसकी, आराम से करें, कोई दिक्कत नहीं होगी।
जी, जी। बिल्कुल, जिस तरह से आपने बताया कि हमें और बहुत काम करना है, तो ऐसे में हम सब मिलकर आगे आए, काम करें और पर्यटन स्थल में और ऊपर तक जा सके, तो स्टेक होल्डर्स और जो आम जनता है उनका क्या योगदान होना चाहिए, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, स्टेक होल्डर्स वो तो अपनी सिचुएशन में काम कर ही रहे हैं, चाहे वो होटलियर्स हैं या टूर ऑपरेटर्स हैं,
जी। जी।
या टैक्सी ड्राइवर्स हैं। आम जनता जो है किसी भी सिटी या स्टेट में, कंट्री में बाहर, जब तक वहाँ के जो आम नागरिक है वो टूरिस्ट को रिस्पेक्ट से देखेगा,
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
आप उनको आदर से देखेंगे, उनका एक गेस्ट की जगह सम्मान करेंगे।
जी।
जिस दिन वो हो गया तो हर एक आदमी टूरिस्ट कहता है कि मैं वहाँ जाऊँ जहाँ टूरिस्ट की इज्जत है।
जी। बिल्कुल।
तो ये अंडमान के लोगों का है यहाँ पर कि वो सबसे आराम से बात करते हैं। कोई कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है उसको जवाब दे रहे हैं कि भाई साहब इधर चले जाइए, इधर चले जाइए। ये, ये एक ये भावना जो है आम जनता की, ये इस जो एग्जिस्ट करती है, ये आगे तक ले जाएगी।
जी।
इवन मैंने ये नोटिस करा है यहाँ पे कि जो पुलिस वाले हैं वो भी बड़ी हम्बली बात करके टूरिस्ट को समझा रहे थे कि भैया ये चले जाइए, यहाँ से चले जाइए, विच इज़ वेरी गुड.
जी। जी। जी, जी।
और ऐसे फ्रेंडली सब अगर रहेगा, पुलिस फ्रेंडली रहेगी, नागरिक फ्रेंडली रहेंगे, और वो दिन दिल दूर नहीं है किसी सर्वे के अंदर ये number one thought of destination बनने के दूर नहीं है दो तीन सालों के अंदर जो सिचुएशन चल रही है यहाँ की।
जी, जी, बिल्कुल। तो राजीव जी, आज आप हमारे कार्यक्रम में आए और अपना कीमती समय हमें दिया और विषय से संबंधित इतनी तमाम जानकारियाँ हमें दी, इसके लिए हमारे पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you ji, thank you, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज हमने बात की कि किस तरह से हम पर्यटन के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। तो इसमें हम ये उम्मीद करते हैं कि हम सब साथ मिलकर काम करेंगे, आगे बढ़ेंगे और खूब तरक्की करेंगे। इसी उम्मीद के साथ हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। नमस्कार।